Hello everyone, good morning. आप सभी लोगों को शुभ प्रभात। ठीक है, तो किचन से मेरी गुड मॉर्निंग हो रही है, दिन की शुरुआत हो रही है। और सबसे पहले चाय से चाय का पानी मैं चढ़ा दी हूँ गैस में, है। अब उसमें शक्कर पत्ती डाल के अब चाय मेरी बननी शुरू हो जाएगी। मतलब चाय बनते देख के ही बड़ा अच्छा लगने लगता है, गर्माहट शुरू हो जाती है कि नहीं अब चाय पीना है, है ना। उसमें चाय पत्ती शक्कर सब दूध दूध डाल दी हूँ और अभी मेरी चाय खोलेगी। और क्या सुबह से काम तो उठ के अपन आए ना किचन में, बस काम शुरू हो जाता है। एक तरफ चाय चढ़ाओ, एक तरफ गर्म पानी चढ़ाओ पीने के लिए। और फिर सुबह सुबह आप लोग को तो मालूम है कि सुबह से मेरे को किचन में और भी काम रहते हैं। तो ये देखिए मेरी चाय खोल रही है और एक तरफ फिर मैं पानी पीने का चढ़ाई हूँ, एक तरफ सब्ज़ी फ्राई करूँगी, है ना। और अब आज तो काम भी बहुत सारे हैं, चूँकि आज तो पूरा ही काम करना है। और ठंड है कि अपने में है कि ठंड से ज़्यादा तो अभी कुछ है ही नहीं, बहुत ज़्यादा ठंड हो रही है, उठने की हिम्मत नहीं होती है रज़ाई से निकलने की। ये देखिए एक तरफ चाय बन रही है, एक तरफ मैं सब्जी भी फ्राई कर चुकी हूँ, है ना। तो टमाटर वगैरह डाल दी हूँ फ्राई करके। पूरा शेयर तो मैं नहीं करूँ, सिर्फ ये बता रही हूँ रूटीन जो मेरा सुबह का किचन में जो चल रहा है, ये मेरा डेली का रूटीन है, सिर्फ आज का नहीं है। ये पानी गर्म हो रहा है पीने के लिए। देखिए बर्तन भी यहाँ रखे हैं सिंक में, जो कि मेरे को धोना है। बाई अरे काम वाली आ नहीं रही है, ठीक है। तो वही चाय बन रही है, पानी गर्म हो रहा है, सब्जी भी बन रही है, बस ऐसे ही काम चलता रहेगा। चाय पीने के बाद शायद थोड़ी सी ताजगी आएगी, उसके बाद थोड़ा काम जो है स्पीड पकड़ेगा। और आज मैं नाश्ते में बना रही हूँ BaiganAaluKiSabji। हम लोग इसको भाटा बोलते हैं, भाटा, ठीक है। ये देखिए सब्जी बन रही है, उधर मेरी चाय बन के तैयार हो गई है। आप लोग भी चाय पी लीजिए, दिन की शुरुआत चाय से करिए। उसके बाद फिर ये जब निकल गए हैं, पूरा काम मेरा हो, चाय वाय मैं पी ली हूँ। उसके बाद फिर मैं किचन में आई हूँ साफ़ सफाई करने के लिए। मतलब रात से साफ़ कर ली थी किचन, लेकिन फिर भी सुबह जैसे सब्जी रोटी पराठा जो भी बनाओ तो गंदी हो ही जाती है, है ना। कितना भी आप साफ़ करो। तो वही मैं साफ़ सफाई करने आई हूँ। अब प्लेटफॉर्म साफ़ करूँगी, गैस साफ़ करूँगी और साइड में बर्तन भी जो मेरे रखे हैं, एक तो चाय वाय के बर्तन थे, फिर अभी कढ़ाई वगैरह भी निकल गई है सब्जी की, जब सुबह बनी है कढ़ाई, कुक कढ़ाई तवा वगैरह, पूरे बर्तन वर्तन सब मैं धो लूँगी। धोने के बाद फिर किचन को मैं पूरा और सिंक वगैरह एकदम साफ़ कर लूँगी, नीट एंड क्लीन कर लूँगी। कप वगैरह थोड़ा अलग से धोना पड़ता है, कप के लिए मैं छोटी बास्केट रखी हूँ जिसमें कि कप वगैरह धो के मैं उसमें रख देती हूँ, जिससे टूटे फूटे ना, जो भी नाजुक बर्तन है।
उसके बाद ये सब करने के बाद फिर किचन मेरी एकदम साफ़ हो जाएगी, साफ़ कर लूँगी। बाकी जो सिंक एरिया जो है, बाकी इधर मैं पोंछ ली हूँ, प्लेटफॉर्म गैस वगैरह सब साफ़ कर ली हूँ। सिंक एरिया भी जब साफ़ कर लूँगी, फिर मेरा दूसरा काम शुरू होगा झाड़ू का, पोछे का। आज तो झाड़ू पोछा सब कुछ करना है। और उसके बाद फिर देखिए आगे आगे मैं क्या करती हूँ, आप लोगों को पता चलेगा, है ना। तो देखिए फिर। Hello everyone, welcome back to my channel life of Rashmi. कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। देखिए अभी अब टाइम का मैं क्या बताऊँ, वही साढ़े दस साढ़े दस ग्यारह करीब बज रहे हैं और मैं अभी नहा धो के आ गई हूँ। अभी मैं पूजा नहीं करी हूँ, मैंने सोचा चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। उसके बाद फिर अभी मेरे को पूजा करना है। सुबह तो मैं अब अभी तो आप लोग देखेंगे कि मेरे को पूरा काम करना पड़ रहा है, है ना। तो सुबह से उठ के मैं सुबह सब्जी बना ली थी और जो इनके लिए बनाई थी रोटी, और उसके बाद पराठे सेक ली थी, तो नाश्ता हो गया, सब लोग नाश्ता वगैरह कर लिए थे। और मैं अब नहा के आई हूँ और अब मैं पूजा करने जाऊँगी, पहले पूजा करूँगी, उसके बाद फिर देखती हूँ, है ना। अब काम तो लेकिन अब एक तो ठंड भी बहुत ज़्यादा हो रही है और काम तो अभी पूरे करना पड़ रहा है, झाड़ू पोछा ये कम से कम तीन काम ही करना पड़ता है, तो झाड़ू पोछा बर्तन अब तो पूरा करना पड़ रहा है। तो वही फिर पूरा सब काम करने के बाद फिर मैं गई हूँ नहाने के लिए। अभी मशीन चल रही है, कपड़े मशीन में डाले हैं और उसके बाद फिर मैं मैं सिर्फ नहा के आई हूँ और मैं कुछ भी नहीं करी हूँ, है ना। भगवान के बर्तन धोऊंगी और उसके बाद फिर पूजा करूँगी। फिर देखती हूँ दोपहर में क्या बनाती हूँ, लंच में कुछ अलग सी डिश बनाती हूँ कि खाना बनाती हूँ, वो आप लोगों के साथ शेयर करूँगी, ठीक है। मिलते हैं थोड़ी देर बाद। तो देखिए मैं नहा के और फिर पूजा वूजा सब करके आ गई हूँ और सुबह नाश्ता तो हो ही गया था।
सब्जी का और बताई थी मैं, सब्जी रोटी पराठा जो भी बनाई थी। तो सुबह नाश्ता हो गया था और उसके बाद फिर मैं पूजा करने चली गई थी, पूजा करके आई हूँ। साबूदाना भिगा के रखी थी, तो अभी SabudanaKiKhichdi जाके बनाऊंगी। तो दोपहर मतलब ये है, वैसे तो इसको फास्ट में खाते हैं, लेकिन फिर कभी-कभी इच्छा होती तो बीच में बना के खा लेना चाहिए। हम लोग तो कभी-कभी जैसा मन करता है, कुछ इच्छा नहीं खाने की, तो चलो वो बना के अपना खा लेते हैं, है ना। तो साबूदाना भिगा के रख के आई हूँ, पहले भिगा के रख दी थी पूजा करने जाने के पहले। तो अभी मैं जा रही हूँ, SabudanaKiKhichdi बनाऊँगी मैं। खिचड़ी खीर भी बनती है, लेकिन खिचड़ी ज़्यादा अच्छी लगती है। तो अभी SabudanaKiKhichdi बनाऊंगी मैं, तो फिर आप लोगों के साथ वो शेयर करूंगी। वैसे मैं वीडियो में आप लोगों के साथ ये SabudanaKiKhichdi शेयर नहीं करी हूँ, है ना, तो इसको मैं शेयर करूँगी। तो चलिए फिर चलते हैं किचन में और खिचड़ी बनाते हैं। साबूदाना भीग चुका है, बस अब बनाना ही है। तो देखिए मैं किचन में आ गई हूँ और ये जो साबूदाना है इसको मैं भिगा के गई थी। और मेरा जो साबूदाना भिगाने का जो तरीका देखिए कितना अच्छा भीगा है, मतलब फूल चुका है, बहुत ही अच्छा फूला है, बहुत ही अच्छे खिले खिले साबूदाना इसमें बनेंगे। और मेरा जो साबूदाना बना भिगाने का तरीका है उसको मैं आपको बताऊंगी आगे। ये देखिए अभी कढ़ाई में मैं तेल, गैस जला के मैं कढ़ाई चढ़ा दी थी, उसमें तेल चढ़ा दी थी। तेल जब गर्म हो गया तो उसमें मैं सिर्फ इसमें जीरा डालती हूँ, जीरा और हरी मिर्च डाल दी तेल गर्म होने के बाद। और आलू कट करके रखी थी, आलू भी डाल दी हूँ। और उसके बाद अब आलू को हमको अच्छे से पकाना है, उसमें थोड़ा सा नमक डाल दी। नमक किसी भी चीज़ में डाल दो तो थोड़ा जल्दी पकता है, ऐसा बोलते हैं। प्याज में डालो या फिर टमाटर में डालो, टमाटर जल्दी गलते हैं, प्याज जल्दी हल्की ब्राउन होती है। तो नमक भी डाल दी हूँ और बस इसको ढक के थोड़ी देर आलू को आलू को पकाएंगे। आलू तो पूरी पकनी चाहिए ना। और ये फल्ली है, इसमें फल्ली दाना हम लोग थोड़ा सा ज़्यादा डालते हैं। उसको पहले से मैं भूंज के, मतलब सूखा रोस्ट करके और ठंडा होने के बाद मिक्सी में पीस के मैं उसको रख दी थी। और ये साबूदाना भीगा हुआ तैयार है। और इसको जो साबूदाना में ही जो फल्ली पीस के रखे थे उसको साबूदाना में ही अब मैं डाल दी हूँ और नमक डाल दी हूँ। मतलब इसमें भी नमक डालेंगे और थोड़ा नमक आलू में डाल दिए हैं। और इसको, इसको फिर अच्छे से मिक्स करके रख लेंगे, है ना। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और उसके बाद फिर इसको अलग रख देंगे जब तक आलू पक रही है। और मेरा साबूदाना बनाने का जो, भिगाने का जो मैं तरीका आपको बता रही हूँ कि मैं जो है साबूदाना को पूरा अच्छे से, एक तो बहुत अच्छे से तीन चार पानी से धोना है।
ये देखिए आलू भी मेरी बीच बीच में आलू देखती जा रही हूँ और इसमें थोड़ा सा तेल मतलब ज़्यादा लगता है, बहुत ज़्यादा नहीं लेकिन हल्का सा ज़्यादा लगता है ताकि आलू अच्छे से उसमें मतलब थोड़ा क्रिस्पी टाइप की हो जाए इस टाइप का। तो आलू अभी मेरी हो रही है, आलू को ढक ढक के पका रही हूँ। ये देखिए जब उसमें साबूदाना में हम फली दाना जो पीस के मिलाए हैं ना, तो ये थोड़ा इस तरह का दिखने लगता है, जैसे कोटेड हो जाता है ना साबूदाने में फली का पाउडर जैसे कोट कोटेड हो गया है, है ना। तो मैं जो है कि साबूदाना को अच्छे से तीन चार पानी से धो के उसको मैं किसी भी बर्तन में फुल पानी भर के रख देती हूँ, साफ़ पानी, और 20 मिनट करीब 20 से 25 मिनट उसको भीगने देती हूँ। और जब 20 या 25 मिनट हो जाता है उसके बाद जो पोहा छन्नी होती है उसमें मैं उसको पलट देती हूँ, तो उसका जो एक्स्ट्रा पानी रहता है वो पूरा छन्नी से बाहर निकल जाता है। और उसके बाद फिर डेढ़ घंटे दो घंटे, मतलब बहुत ज़्यादा टाइम भी नहीं भिगाना, नहीं तो फिर सूखने लगेगा, हल्का उसमें मॉइस्चर रहना चाहिए। तो डेढ़ दो घंटे बाद आप उसको साबूदाना उसको आप खिचड़ी में बना सकते हैं। आलू देखिए मेरी हो गई थी, उसमें मैं साबूदाना डाल दी हूँ। अब उसको अच्छे से मिक्स करूँगी, है ना। और ये थोड़ा टाइम लगता है, मैं जिस ढंग से बनाती हूँ ना इसमें थोड़ा साबूदाना में टाइम लगता है, चूँकि मेरा जो तरीका है कि मैं उसको साबूदाना को मैं तब तक पकाती हूँ जब तक वो ट्रांसपेरेंट ना हो जाए। ट्रांसपेरेंट मीन्स पारदर्शी, मतलब एकदम पानी जैसा हो जाए उसका जो कलर है। अभी जैसे एकदम वाइट वाइट दिख रहा है ना, तो ट्रांसपेरेंट हो जाए, तो इस तरह, तो इतनी देर तक मैं उसको थोड़ा ढक ढक के पकाती हूँ। मतलब कई लोग बोलते हैं ना कि बहुत जल्दी पाँच मिनट बन जाता है, तो मेरे को थोड़ा टाइम लगता है, उतनी जल्दी नहीं बनता है, लेकिन बनता बहुत ही अच्छा है। आपको कलर देखने समझ में आएगा कि अभी कैसा दिख रहा है और बनने के बाद वो कैसा दिखेगा, है ना। फिर इसको बीच बीच थोड़ा चलाना है, फिर थोड़ा, और इसको हाँ एक एकदम ना लो फ्लेम में ही इसको साबूदाना डालने के बाद इसको बिल्कुल लो फ्लेम में ही पकाना है। फ्लेम इसको हमको थोड़ा भी तेज़ नहीं करना, अगर थोड़ा भी तेज़ करेंगे तो फिर ये चिपकने लगेगा, कढ़ाई में या आपस में ही चिपकने लगेगा, वो चिपकता बहुत ज़्यादा है, है ना। तो इसको ढक ढक के थोड़ा सा मैं पकाती जाऊंगी। और लेकिन साबूदाना खाने में तो बहुत टेस्टी लगता है। और हम लोग क्या इसको जैसे दही रहता है ना, दही को पतला करके ज़ीरा फ्राई कर देते हैं, एक तो वो ज़्यादा नुकसान भी नहीं करता है, तो वो छाछ बन जाता है, तो हम लोग उसके साथ मेन मतलब टेस्टी लगता है, उसके साथ हम लोग खाते हैं। पर अभी तो ठंड का वो है ना, लेकिन फिर भी थोड़ा सा दही मंगा के तो मैं रखी हूँ। क्या दही रखो तो फिर रात में बच्चे लोग ना रात में भी सब खाने लगते हैं ना, इसलिए मैं दही ऐसे सीज़न में ठंड में रखती ही नहीं हूँ। जब चाहिए तो तुरंत मंगा लेती हूँ और अपना खा के ख़त्म कर दो, सीधी सी बात है। है ना, इसको छाछ के साथ बहुत ही टेस्टी लगता है। ये देखिए, अब इसका आपको थोड़ा सा चेंज कलर इसका आपको चेंज लग रहा होगा। पूरे दाने इसके ट्रांसपेरेंट नहीं हुए हैं, बट काफ़ी दाने हो चुके हैं, कुछ कुछ वाइट दिख रहे हैं। तो अभी ये परफेक्ट हुआ नहीं है, अभी इसको और थोड़ा टाइम लगेगा <clears throat> बनने में। है ना कभी कभी SabudanaKiKhichdi खाओ तो व्रत में ऐसा रहता है ना कि अरे यार वही खाना है तो खाने की इच्छा नहीं होती, लेकिन जब अपना व्रत नहीं रहता है तब फिर अपन को खाने की उसकी इच्छा होती है, मन से खपता भी है। मतलब ये है, है ये नेचर ही होता है ऐसा इंसान का कि जब जो खाना है उसको वही खाना है तो अच्छा नहीं लगता है। देखिए अब ये परफेक्ट हो गया, आपको ट्रांसपेरेंट दिख रहा होगा। अब उसमें धनिया आप जितनी ज़्यादा डालो तो बहुत कलर भी अच्छा दिखता है और बहुत ही धनिया का जो उसकी जो खुशबू आती है ना, बहुत ही अच्छी लगती है। आराम से अब ये देखिए साबूदाना हमारा परफेक्ट बन के तैयार हो चुका है। उसमें आप धनिया डाल के अपना मस्त उसको मैं मिला दूँगी और उसके बाद फिर अपना SabudanaKiKhichdi खाने के लिए तैयार है। प्लेट में निकालना है और खाना है, लेकिन आप लोग को खिलाने के बगैर तो नहीं खाएंगे ना, है ना। ये देखिए एकदम परफेक्ट है। अब आप देखिए इसमें ट्रांसपेरेंट हो चुका है, जो वाइट दाने दिख रहे हैं वो भी ट्रांसपेरेंट हो चुके हैं, है ना, एकदम वाइट वाइट नहीं दिख रहा है। अब इसको निकालेंगे प्लेट में, है ना। हमारा, हमारी SabudanaKiKhichdi बन चुकी है। ये देखिए प्लेट में अब उसको निकाल के और फिर आपको खिलाएंगे, हम लोग खाएंगे। तो ये हम लोगों का आज का दोपहर में मतलब लंच बोलना चाहिए, जो भी बोल लो आप लोग, तो दोपहर में यही बना। सुबह पराठा सब्जी का नाश्ता हो गया, दोपहर में SabudanaKiKhichdi हो गई। ये देखिए दही के साथ, है ना, कितनी अच्छी लग रही है। तो आप लोग भी खा लीजिए और कमेंट करके ज़रूर बताइए, हरी मिर्च भी है कि आप लोगों को कैसी लगी, है ना। कमेंट करके आप लोग ज़रूर बताइए प्लीज़। ये देखिए आप लोग भी खा लीजिए और बताइए।
तो चलिए अब खिचड़ी खिचड़ी बन चुकी है और हम लोग खा चुके हैं। और अब मैं शाम हो गई है तो मैं सोच रही हूँ कि अब वीडियो का मैं एंड कर दूँ, ठीक है। यहीं तक की तो आज की वीडियो मेरी यहीं तक की थी। अगर आप लोगों को ये वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो लाइक करें, SHARE करें फैमिली फ्रेंड्स में, COMMENT करके ज़रूर बताएं। और जो लोग मेरे चैनल पर आज नए हैं या जिन लोगों ने मेरे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो आप लोग भी मेरे चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए और BELL ICON को ज़रूर प्रेस करें, जिससे कि नई वीडियोस की नोटिफिकेशंस आप लोगों तक सबसे पहले आ जाएंगे, ठीक है। तो चलिए आज इस वीडियो का यहीं एंड करते हैं और मिलते हैं एक नई वीडियो में। तब तक के लिए बाय।